जोहार साथियों, आप सभी को jharkhand NoteBook चैनल में हार्दिक स्वागत है। तो jssc की ओर से जो है झारखंड प्रशिक्षित प्राथमिक शिक्षक संयुक्त परीक्षा का NOTIFICATION रिलीज कर दिया गया और इस सेशन में हम लोग इसी के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। हम लोग इस NOTIFICATION के बारे में पिछले छह महीना से बात करते आ रहे हैं कि कब आएगा कब आएगा। अब वो पल आ गया आप लोगों के सामने जब इसका NOTIFICATION जो है झारखंड सरकार की ओर से रिलीज कर दी गई है। बट अभी भी बहुत सारे विद्यार्थी जो है इसमें खुश नहीं होंगे, खुश रहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि बिना jtet का ये नियुक्ति जो है किया जा रहा है। तो वो सब सारे चीज़ों को छोड़ते हुए इस NOTIFICATION में क्या बात किया गया इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। कंप्लीट समझ जाएगा कि आपको किस प्रकार से तैयारी करना है, साथ ही आपको क्या डॉक्यूमेंट्स बनाना है, सारे चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो एग्जाम फीस सौ रुपया रखी गई है, ये कोई बड़ा इन्फॉर्मेशन नहीं है। बट यहाँ पर आप देखेंगे नंबर ऑफ वैकेंसीज का, तो क्लास वन टू फाइव के लिए अलग वैकेंसीज है और क्लास सिक्स टू एट के लिए अलग वैकेंसीज है। साथ ही क्लास वन टू फाइव में भी दो कैटेगरी में वैकेंसी है। एक जो पारा शिक्षक कार्यरत है उनके लिए अलग वैकेंसीज है, यानी उनके लिए सिर्फ और सिर्फ पारा शिक्षक वाले ही आवेदन कर सकते हैं और पारा शिक्षक वाले ही उस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं। दूसरा जो कैटेगरी है वो गैर पारा शिक्षक, यानी कोई भी विद्यार्थी जो, जो क्या किया jtet पास किया है और जो शिक्षक प्रशिक्षक है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो दो कैटेगरी आपको समझ में आ गया। पहला कैटेगरी पारा शिक्षकों के लिए है, दूसरा है गैर पारा शिक्षकों के लिए कैटेगरी है वैकेंसीज का। तो अगर हम लोग पारा शिक्षकों की बात करेंगे तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे जिला का नाम लिखा रहेगा आपका सरायकेला खरसावां, और इधर आपको दिख रहा होगा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 227 है, 227 वैकेंसी है और ये कैटेगरी वाइज वैकेंसी इसको दिया गया है। तो ये जो आपको चीज़ है ये आपको NOTIFICATION में मिल जाएगी। NOTIFICATION में आप देख लेंगे कि जो भी जिला से आप अप्लाई करना चाहते हैं उस जिला में नंबर ऑफ सीट कितना है। जैसे यहाँ लातेहार है, गोड्डा है, तो ये पारा शिक्षकों के लिए है। उसके बाद फिर आप इसे नीचे आएंगे सारे जिले को पार करते हुए, तो आपको दिखेगा गैर पारा शिक्षकों के लिए कितनी नंबर ऑफ सीट्स है। चलिए इसको आप NOTIFICATION में देख लेंगे, ये डिस्कस करने के पॉइंट नहीं है। या नंबर ऑफ वैकेंसी टोटल 26,000 के आसपास है पारा शिक्षक और गैर पारा शिक्षक मिला करके। अब आप यहाँ देख पा रहे होंगे गैर पारा शिक्षक अभ्यर्थी के लिए डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है आपका वैकेंसी। यहाँ भी सरायकेला खरसावां फर्स्ट नंबर में है, तो यहाँ 230 वैकेंसी जो है कहाँ पर है, सरायकेला खरसावां में आपका 230 वैकेंसी मिल जाएगा आपको। लातेहार में नंबर ऑफ वैकेंसीज कितने हैं जो सभी के लिए है, यानी कि ये गैर पारा शिक्षकों के लिए है, यानी अगर आप jtet क्वालिफाई है तो आप इसे इस पदों पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें 171 आपको लातेहार से मिल देखने को मिल रहा, गोड्डा से 233, बोकारो से आपका 236 वैकेंसी है। फिर बाकी जिलों को भी आप देखेंगे, जैसे दुमका से 366 सीट है, गुमला से 205, जामताड़ा से 168, रामगढ़ का 95। तो ये सारे वैकेंसीज आप देख सकेंगे। जैसे रांची राजधानी से कितना है, 310 वैकेंसीज है। उसके बाद खूंटी से भी आपका 127। तो ये सारा चीज़ें आप NOTIFICATION से देख लेंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर दिख रहा है आपको पलामू से 400 वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज हमको लगता है पलामू में ही है, 400 वैकेंसी है, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए 160 है, एसटी कैटेगरी के लिए 32, एससी कैटेगरी के लिए 108, BC 136 and BC 224 and EWS 40।
तो पलामू के बाद हम लोग सारे जिले को देख ले। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं देवघर से भी अच्छा खासा सीट है 315 का, पाकुड़ में 155 का, साहिबगंज में 198 और धनबाद में 260। अब हम लोग जाएंगे आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ना पहले सिक्स टू एट वाला। आप दो कैटेगरी में है, एक वन टू एट जो इंटरमीडिएट प्रशिक्षित और दूसरा आपका ग्रेजुएट, ग्रेजुएट वाला स्नातक प्रशिक्षित। इसमें भी आपका अलग अलग पद आपको देख पा रहे होंगे, पारा शिक्षकों के लिए अलग है और नॉन पारा शिक्षक यानी गैर पारा शिक्षक के लिए अलग है। या भाषा ज्ञान का दिख रहा होगा, लैंग्वेज का। इसको भी कैटेगरी वाइज बहुत ही बेहतर तरीके से यहाँ पर जो है टेबल में दिखाया गया है कि ताकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। इसको आप देख लीजिएगा। हम लोग नीचे आ जाएंगे सीधा और हम लोग बात करेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, सिलेबस, इन सारी चीज़ों पर। नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको दिख गया और नीचे आएंगे आप, थोड़ा सा रुकिएगा। इसमें भी कोई अगर डाउट होगा आपको तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा वैकेंसीज को लेकर के, तो कमेंट के थ्रू उन सारे डाउट को क्लियर कर दिया गया, कर दिया जाएगा और जो भी डाउट आएगा वीडियोज के माध्यम से आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। जस्ट ए मिनट, इसको नीचे करते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला। तो सबसे पहले हम लोग क्लास वन टू फाइव वाला बात करेंगे, यानी कि इंटरमीडिएट प्रशिक्षित के लिए क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है। इंटरमीडिएट प्रशिक्षित के लिए जो भी क्वालिफिकेशन है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ये प्राथमिक विद्यालय कक्षा एक से पाँच में इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्यों की नियुक्ति हेतु जो अभ्यर्थी जो है कोई भी मान्यता प्राप्त संस्थान से प्लस टू यानी इंटर किया हुआ है या उच्चतर माध्यमिक अथवा इसका समकक्ष उत्तीर्ण हो वो एलिजिबल है। यानी अगर आप इंटर पास है तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है। पहला शर्त, ये फर्स्ट शर्त है। सेकंड शर्त में हम लोग बात करेंगे। साथ ही इसके साथ आपका क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स के साथ आपका डीएलएड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, डीएलएड, प्राइमरी टीचर ट्रेनिंग, जो भी नाम उससे जाना जाता हो, डीएलएड यानी इंटर प्लस डीएलएड वाले इसमें एलिजिबल है। पहला कंडीशन, पहला कंडीशन क्या है, अगर आप इंटर किए हैं और डीएलएड किए हैं तो आप क्लास टू वन टू फाइव के लिए एलिजिबल है। अब दूसरा कंडीशन क्या है आपका कि न्यूनतम 45 परसेंटेज अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा इसका द्विवर्षीय 2008 तक मान्यता प्राप्त किया गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ देख पा रहे हैं दूसरा कि अगर आप क्या किए हैं, बीएलएड किए, चार वर्षीय जो बीएलएड होती है बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन, तो भी आप एलिजिबल है। फोर इयर्स का अगर बीएलएड किए हैं आप, फोर ईयर वाला बीएलएड किए हैं तो भी आप वन टू फाइव के लिए एलिजिबल है। या आप क्या किए हैं कि इंटरमीडिएट के साथ साथ आप शिक्षा शास्त्र यानी स्पेशल एजुकेशन में द्विवर्षीय डिप्लोमा किए तो भी आप एलिजिबल है। साथ ही अगर आप स्नातक किए है, क्या क्या है, ग्रेजुएशन किए, आपके पास क्या है, ग्रेजुएशन है प्लस आपके पास टू इयर्स डिप्लोमा यानी कि डीएलएड वाला है तो भी आप वन टू फाइव के लिए एलिजिबल है। ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड वो भी आपका एलिजिबल हो जाएगा। उसके बाद क्लास वन टू फाइव के लिए आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में इसके साथ साथ क्या होना चाहिए, आपका जो jtet है वो jtet आपका क्लियर होना चाहिए। आपको साफ साफ दिख रहा है jtet परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए। तो आज तक जो है झारखंड सरकार मात्र दो तीन jtet परीक्षा ही ले पाई है अपने इतिहास में और वैकेंसीज को रिलीज कर दिया गया।
तो आप देख पा रहे होंगे कि jtet के विद्यार्थी बहुत ही कम है झारखंड में, लगभग पचास हज़ार के आसपास बच्चे अभी भी है। तो उन लोगों के लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है इस जॉब को लेने के लिए, क्योंकि पचास हज़ार लोग ही jtet पास है। उसमें से भी बहुत कोई लोग जो है अभी तक कहीं ना कहीं सेटल हो गए होंगे, तो उनमें से बच के बहुत ही कम बच के निकलेगा। और साथ ही पारा शिक्षक वाले भी है। तो इस प्रकार से देख पा रहे होंगे कि इस पचास हज़ार वैकेंसीज में पहले जो jtet पास किए हैं उनको बेनिफिट मिला और मिलना भी चाहिए, बट इसमें नए कैंडिडेट को भी शामिल करना चाहिए था अकॉर्डिंग टू मेरे हिसाब से। अब आपको यहाँ समझ में आ गया वन टू फाइव के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। अगर आप क्लास क्लास सिक्स टू एट का बात करेंगे तो क्लास सिक्स टू एट में आपको थोड़ा ध्यान से सुनना होगा तो ही आपको समझ में आएगा, क्योंकि इसमें जो है थोड़ा आपका भाषा के लिए अलग क्वालिफिकेशन है और सब्जेक्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन है। सब्जेक्ट को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, एक गणित और विज्ञान शिक्षक, दूसरा सामाजिक विज्ञान शिक्षक और तीसरा भाषा शिक्षक। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि उच्च उच्च प्राथमिक यानी कि कक्षा छः से आठ में स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य की नियुक्ति हेतु जो अभ्यर्थी मान्यता प्राप्त संस्थान से प्लस टू या उच्चतर माध्यमिक या उसका समकक्ष परीक्षा, उसके साथ साथ स्नातक या इसका समकक्ष परीक्षा में उत्तीर्ण हो, वही एलिजिबल है। यानी इसमें आपका सबसे पहला जो चीज़ होना चाहिए ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास। यानी सिर्फ और सिर्फ अगर आप प्लस टू है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, आपका ग्रेजुएशन होना ही होना चाहिए। साथ ही साथ जिस विषय हेतु भी आप आवेदन करना चाहेंगे उसमें आपका स्नातक होनी चाहिए। जैसे अगर आप गणित एवं विज्ञान शिक्षक से अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका स्नातक किसमें होनी चाहिए, कोई भी तीन विषय में आपका स्नातक होनी चाहिए। जैसे कि स्नातक साइंस होना चाहिए, विज्ञान होना चाहिए, या विज्ञान में ऑनर्स यानी प्रतिष्ठा होनी चाहिए, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, इन पांच पांच चीजों में से कोई एक चीज में आपका ऑनर्स होनी चाहिए या नॉर्मल आपका बीएससी डिग्री होनी चाहिए, तो आप क्लास सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल है। उस भाषा में आपका होना जरूरी है, स्नातक अथवा के समकक्ष और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्रियों में डी डी एल एड, ग्रेजुएशन के साथ डी एल एड वाला भी क्लास सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल है, बट यहाँ कंडीशन है कि ग्रेजुएशन आपका उस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बननी चाहिए। साथ ही साथ आपका ग्रेजुएशन प्लस बीएड वाला भी एलिजिबल है। ग्रेजुएशन यानी ग्रेजुएशन में आपका फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स और साथ ही साथ अगर आप बीएड किए हैं तो आप क्लास सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल है। और बी एल एड वाले भी एलिजिबल है, अगर फोर इयर्स का कोई भी बी एल एड का कोर्स किया हुआ वह भी एलिजिबल है। अगर आप सोशल साइंस के टीचर बनने चाहते हैं तो आपके पास तीन वर्षीय स्नातक या स्नातक में प्रतिष्ठा होनी चाहिए ऑनर्स। आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या क्या रहना चाहिए, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, कोई भी तीन तीन विषय के साथ ऐसा कंडीशन बनेगा इसमें, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, लेखाशास्त्र, व्यापार अध्ययन। भाषा के लिए तो आपको भाषा का होना ही चाहिए, उस कौन कौन सी भाषा शामिल है आप देखेंगे तो, तो भाषा आपका टोटल हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, मुंडा, हो, खड़िया, कुड़ुक, कुरमाली, खोरटे, ये सारे भाषा आपका शामिल है। साथ ही साथ यहाँ नीचे क्या लिख दिया गया, ये सबसे बड़ा बात है कि आपका jtet परीक्षा आपका होनी चाहिए। jtet अगर आप पास है क्लास सिक्स टू एट के लिए, और पहले जो jtet होती थी लैंग्वेज और सब्जेक्ट वाइज होती थी, तो उसी में आपका पास होना जरूरी है, तो ही आप क्या है, आप एलिजिबल है। तो आपको यहाँ क्लियर हो गया क्वालिफिकेशन को, क्वालिफिकेशन आपका क्या होनी चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे इस पर कि आपका ये सारी जो चीज़ है कि कब से कब तक अप्लाई होगी, तो सात सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसका जो सिलेबस वगैरह हो गया, एज लिमिट हो गया, इसके लिए अलग से वीडियो आपको मिल जाएगा कि एज लिमिट क्या रखा जाएगा इस वैकेंसीज के लिए, कितने एज वाले तक अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही साथ आपका सिलेबस क्या रहेगी, इस पर भी हम लोग डिटेल्स में चर्चा करेंगे। तो सारे वीडियो आपको एक वन बाय वन मिल जाएगा। और jharkhand teacher recruitment करके जो प्लेलिस्ट में है वहाँ पर आप जाएंगे तो ये सारे चीज़ें आपका क्लियर हो जाएगी। तो वो प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिएगा। साथ ही जो क्लासेस के लिए भी प्लेलिस्ट बना दिया गया है, jharkhand teacher JSSC PRT करके एक नया प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया जाएगा और डेली बेसिस पर आपका क्लासेस जो है आपको अपलोड कर दिया जाएगा। तो ये अपडेट मेरे तरफ से था आपका। वैकेंसी आ गई है, अब आप तैयारी में जुट जाइए और jharkhand NoteBook के हेल्प से आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं अपना एग्जाम का। कोई भी फी वगैरह आपसे नहीं लिया जाएगा, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है विथ द क्वालिटी कंटेंट। सबसे बड़ा चीज़ जो मैटर करता है क्वालिटी मैटर करता है। अगर आप क्वालिटी कंटेंट से पढ़ाई नहीं करेंगे तो आपका एग्जाम नहीं क्लियर होगा। ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। बट सबसे अंत में ये भी बताना चाहती है वैकेंसीज तो रिलीज होगी बट इस पर कोर्ट केस होना तय है, वो देखते हो क्या होगा उस पर। उन सारे चीज़ों को आप छोड़ते हुए आप प्रिपरेशन पर ध्यान दीजिए और इस वैकेंसीज के थ्रू आप जो सात साल का इंतजार किए हैं उसका आप वक्त आ गया कि वो सात सालों का बदला लिया जाए आपको और आप पूरा बेहतर तरीके से तैयारी कीजिए। यही आपकी शुभकामना है मेरे तरफ से। और चैनल में बने रहिएगा so that time to time जो भी अपडेट है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। Thank you.